हैं है लो रीवन कि प्रिव्येस टु एकर पेपर देखेंगे तो उसमें आपको रेक्रेंस रिलेशन का एक लोंग क्यूशन देखने को जरूर मिलेगा DSTL में या discrete mathematics में आज किस वीडियो में हम जानेंगे recurrence relation क्या होता है कितने टाइप से हम recurrence relation को लिख सकते है और कुछ basic terms and terminology जो हम recurrence relation से related पढ़ने वाले है चलिए start करते है सबसे पहले जान लेते हैं कि recurrence relation क्या होता है और recursive formula क्या होता है है ना तो definition में मैंने आपको बताया है a formula which define any term of a sequence by its previous terms एक ऐसा formula में generate करना होता है जिसमें हम किसी भी term को उसकी previous उससे पहले वाली term से represent कर सकते है is called recursive formula वह हमारा recursive formula कहलाता है और यह जो relation हमारा बनता है and the relation is called recurrence relation और इस case में जो हमारा relation बनकर के आएगा है ना वो हमारा recurrence relation होता है मतलब आपको किसी भी term को previous term की form में दिखाना है recurrence relation के बनाने के लिए example से clear हो जाएगा मैंने एक sequence consider कि 3, 8, 13, 18, 23 हम इसके लिए यहाँ पर recursive formula recurrence relation बनाते है अगर यहाँ पर पहली term को देखे पहली term को हमने बोला A1 है ना पहली term को देखे तो पहली term 3 है तो A1 की value 3 हो जाएगी अब देखते हैं दूसरी term को दूसरी term है A2 जो की 8 है अब मैं चाहता हूँ कि इसको हम A1 की term में लिख ले अगर A1 की term में लिखे तो आप जानते है 8 को हम क्या लिख सकते है 3 प्लस 5 और 3 क्या है हमारा 3 है A1 की value है ना A1 प्लस 5 जैनि कि हमने क्या किया जो A2 term थी उसको उसकी previous term में लिख दिया सेम तरीके से हम A3 को अगर देखे A3 है हमारा 13 ठीक है 13 को भी हम क्या लिख सकते है उसकी previous term जो A2 है उसकी form में लिख सकते है क्योंकि आप जानते है कि 13 को हम क्या लिख सकते है 8 प्लस 8 प्लस 5 की form में हम लिख सकते है 13 को है ना 8 क्या है हमारा A2 है और प्लस 5 यनि कि हमने क्या क्या A3 को भी A2 की form में लिख दिया ऐसे हम यहाँ पर A4 को लिख सकते है है ना अगर A4 को लिखे तो A4 है हमारा कितना 18 18 को हम लिख सकते है 13 plus 5 और 13 किसकी value है A3 की है ना तो A3 plus 5 तो इस तरीके से हम इसको जन्नल या कर ले करके जाए तो उसकी nth ट्रम को भी हम उससे previous ट्रम में लिख सकते है जो बनेगी हमारी An-1 plus 5 ठीक है तो एक हमने relation यहाँ पर N की form में develop किया जो हमारा An equal to An-1 plus 5 प्लस 5 और इसको bracket में मैंने detail में बताया है यह हमारा relation किसके लिए होगा जब N की value 2 या 2 से बड़ी होगी क्योंकि हमें ने जो relation यह बनाया है यहाँ से start किया था second term से तो N की value 2 से जब start होगी तब रिलेशन fulfill होगी condition और इसमें जो पहली term है जो की initial या boundary condition कहलाती है वो है हमारी An equal to 3 जो कि हमने सबसे पहले लिखी थी ठीक है तो यह जो relation हमारा बन करके आया है यह recursive formula कहलाता है इसमें हमने An को उसकी previous term An-1 की form में लिखा है यह हमारा recursive formula होता है और यह जो complete relation हमने बनाया है N की condition और first term को लिखते हुए यह हमारा कहलाता है recurrence relation इसको recurrence relation भी कहते है sometimes इसको difference equation भी बोला जाता है ठीक है न sometimes इसको difference equation भी बोला जाते है मैंने नीचे लिखा है the formula is called recursive formula and the relation is called recurrence relation or difference equation तो इस तरीके से हमारा है difference equation का basic बन जाता है और जो उसकी starting की term होती है beginning term जिसको आप कहते है जैसे यहाँ पर A1 की value 3 थी तो उसको हम initial condition कहते है या फिर boundary condition भी बोलते है है न initial condition या boundary condition बोलेंगे यदि हमें starting या beginning की term given हो अब इसमें आता है तो होगे recurrence relation की basic definition अब हम जाते है कुछ important note की तरफ यह काफ़ important note है क्योंकि अगर आप को यह note आ गया तो आप recurrence relation के question की अराम से पहचान कर सकते है तो बो ध्यान से समझेंगे इसको recurrence relation को exam में चार तरीके से पूछा जाता है मतलब चार form में इसको हम लिख सकते है ठीक है इन चार से अलग भी एकाद form बन सकती है कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन मैं चारों को explain कर देता हूँ जो ज़्यादा तर पूछी जाती है सबसे पहले तो A की form में ही होती है है ना जैसे कि हमने एक recurrence relation यहाँ पर बनाया वो है हमारा A R plus 3 plus 3 A R plus 2 plus 4 A R plus 1 plus 8 A R equal to 0 यह recurrence relation मैंने बनाया जो A की form में है जिसमें हमारे subscribe जो है वो हमारे R की form में चले है 4,8 हमारे constant होगी तो एक तो होती है standard form सबसे ज़्यादा पूछी जाने वाली form यही है exam में सबसे ज़्यादा इसी form में question पूछा जाता है कभी-कभी question में क्या किया जाता है कि A की जगा पर A की जगा पर replace हो जाएगा Y और R की जगा पर यह अर बीज हो जाएगा edge तो यह हमारा correlation Y और H की form में आ जाएगा जैसे की AR प्लस 3 को लिख दिया YH प्लस 3 AR प्लस 2 को लिख दिया YH प्लस 2 और AR प्लस 1 को लिख दिया YH प्लस 1 और 8 AR को लिख दिया YH řीक है तो यह होती है दूसरी form इस form में भी आपसे question दिया जा सकता है ठीक है तीसरी form तीसरी form होती है U और X की form में मतलब अगर इसे माले relation में A को हम replace कर दे U से और R को replace कर दे X से तो हमारी form बन जाएगी form number 3 जो होगी AR plus 3 को replace किया है हमने UX plus 3 से और 3 AR plus 2 को UX plus 2 से 4 UX plus 1 से 8 UX से ठीक है तो तीसरी form होती है ये जो मैंने बताए आपको U और X की form में last form जो की काफ़ important है इस form में भी question पुछा जाता है जादतर ये form आती है questions में जादतर ये form आती है दो form पुछी जाती है लेकिन मैंने आपको चारो form बता दी ताकि आपको आगे किसी question में problem ना हो question किसी भी form में दिया जा सकता है अब यहाँ पर क्या किया जो AR plus 3 है या simply AR है उसको हमने यहाँ पर FX function माना AR को किस form में convert किया FX function माना तो जो AR plus 1 होगा वो हो जाएगा FX plus H AR plus 2 होगा वो हो जाएगा FX plus 2H है ना AR plus 3 होगा वो होगा FX plus 3H तो इस तरीके से हम अगर इसको denote करें तो हम इस form में भी easily इसको लिख सकते है वह हमने लिखा भी है देखे जरा नीचे FX plus 3H plus 3 FX plus 2H AR plus 2 की जगा 4 FX plus H और AR की जगा आपने represent किया है FX को ठीक है तो यह हमारी जो है recurrence relation की कुछ चार form होती है चार form में से किसी भी form में question आ सकता है और आगे भी मैं चारों में से कोई भी form लिख सकता हूँ आपको confused नहीं होना है अच्छे से पैचान कर लेनी है ठीक है और जरूरी नहीं है कि recurrence relation के एकवल में 0 ही हो जैसे यहाँ पर मैंने एकवल में 0 लिखा है जरूरी नहीं है कि एकवल में 0 ही हो एकवल में हमारा r का function होगा कभी कभी r का function आपको देखने को मिलेगा जातर question में 0 भी आता है और fr यहाँ पर यहाँ पर यह convert हो जाएगा fh में यहाँ पर यह convert हो जाएगा fx में और यहाँ पर यह कोई x का function बनेगा जिसको kx कह सकता हूँ तो जरूरी नहीं है कि एक वल में 0 ही रहे 0 नहीं भी हो सकता है इस तरीके से function की form में आ सकता है तो यह very important है recurrence relation की 4 form मैंने बताई जिसमें से कोई सा भी हम use कर सकते आगे किसी भी form में question को मैं बना सकता हूँ ठीक है ना next definition होती है कि अगर कोई recurrence relation है तो उसका हम order find कर सकते है by difference equation recurrence relation एक ही बात है जैसे differential equation में आपने order degree find करना सीखी थी mathematics में semester 2 में सेम तरीके से यहाँ पर इस recurrence relation को भी difference equation कहते है क्या बोलते इसको difference equation अगर है difference equation है तो इसका भी हम order और degree find कर सकते है order कैसे find करते है आपको क्या करना है the difference between highest and lowest subscript जो highest और lower subscript होंगे हमारे उनका हमें difference निकालना है क्या निकालना है difference और जो वो difference होगा वही किसको define करेगा वही define करेगा हमारे recurrence relation के order को ठीक है न और आपको पता है चार form हमारी बन सकती है UX की form में आ सकता है UH की form में आ सकता है AR की form में होती है standard और FX की form में भी आ सकता है तो अगर हम highest और lowest degree के difference को निकाल दे तो हमारी recurrence relation का order find हो जाता है For example, कुछ examples लेते हैं जैसे कि यह हमारा है यह हमारी difference equation है यह recurrence relation है इसमें highest subscribe है हमारा R और इससे lower subscribe है इसमें R-1 दोनों को minus कर देते हैं difference निकाल लेते हैं तो solve करके कितना आया? 1 तो इस difference equation का order कितना होगा? 1 इसमें higher subscribe है x plus 2 और lower है fx तो x plus 2 में से यदि आप x को घटाते हैं तो 2 आएगा इसका मतलब इसका order होगा 2 इसमें higher subscribe है h plus 3 और lower है h तो जब h plus 3 में से हम h को घटाएंगे तो हमें मिलेगा 3 तो इसका order होगा 3 ठीक है? सेम तरीके से यहाँ पर higher है x plus 4 और lower है x plus 1 x plus 1 को घटा देंगे solve करके 3 आएगा तो इसका भी order कितना बिलेगा हमें? 3 तो इस तरीके से हम किसी भी difference equation का subscribe को लेकर के highest और lowest को घटा सकते हैं और उसका order find कर सकते हैं अब बात करते हैं डिगरी की हम recurrence relation की डिगरी भी find कर सकते हैं और recurrence relation की डिगरी क्या होती है? डिगरी आपको पता है कि power से relate करती है तो इसमें आपको क्या करना है? जो recurrence relation होगा उसमें आपको highest power देखनी है क्या है? जो उसमें highest power होगी जो इसकी AR, UH की form X, UX की form FX की जो भी highest power होगी वही किसको define करेगी? डिगरी को define करेगी 4 example जैसे कि 4 recurrence relation हमें दिये है इसमें AR की highest power कितनी है? 4 तो डिगरी कितनी होगी इसकी? डिगरी हो जाएगी 4 यहाँ पर highest power कितनी है? 3 तो डिगरी होगी 3 आपको difference equation में या recurrence relation में power देखनी है, highest कितनी है? वही डिगरी को define करेगी यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी की power 1, 1, 1 है इसका मतलब यह कितनी डिगरी की recurrence relation है? यह एक डिगरी का recurrence relation है इसमें भी इसकी भी power 1 है इसकी power 1 है, इसकी power 1 है तो यहाँ पर भी डिगरी कितनी हो जाएगी? डिगरी यहाँ पर भी हमारी 1 ही रहेगी तो इस तरीके से हम recurrence relation की order or degree को define कर सकते है बात करते हैं linear and non-linear recurrence relation की linear word जहां पर भी आता है तो आप समझ जाते है कि जो हमारा recurrence relation है या कोई भी equation है उसकी power कितनी होगी variables की power कितनी होती है one power में होना चाहिए तो linear बनता है otherwise क्या रहेगा non-linear तो सेम तरीके से आपको यहाँ पर recurrence relation में define करना है जो recurrence relation में हम अगर उसको linear बताना चाहते है तो हमें देखना है कि उसकी degree कितनी है अगर उसकी degree one है तो वो recurrence relation क्या होगा? linear मतलब जो highest power है ठीक है? variable की AR की या FX की जिसकी भी आप कहीं वो one हो तो हम कहेंगे recurrence relation linear है otherwise वो होगा non-linear for example number one हमने लिया AR plus 2 plus 2AR equal to r square ठीक है? तो यहाँ पर अगर आप देखे तो जो हमारा AR जो हमारा variable की form में चलता है उसकी power one है इसकी भी power यहाँ पर one है चाहे तो आप equal में 0 ले लिए जिने तो konfirm हो जाओगे तो दोनों की power one है दोनों की power one का मतलब यह होगा कि यह हमारी कैसी recurrence relation होगी linear recurrence relation होगा linear recurrence relation लेकिन अगर कुछ इस तरीके से आपकी function की form बन जाएगी AR plus 2 का whole square plus 3AR minus 1 equal to 0 तो आप देख सकते हैं यहाँ पर और कितनी हो गई डू वन पावर की केस में लीनर होती है तो यह हमारी कैसी बनेगी रेक्रेंस रिलेशन यह बनेगा नोन लीनियर रेक्रेंस रिलेशन नेक्स डेफिनीचन हमारी होती है है इकवल में कैसा function है आर का function है तो इस reference relation को जो के order का हमने reference relation बनाया है यह homogeneous होगा यदि इसका equal का part 0 हो जाए ठीक है homogeneous होगा यदि इसमें जो equal है f r वो 0 हो जाए और यह हमारा non homogeneous होगा यदि इसमें equal का part 0 ना हो मतलब f r हमारा note equal to 0 फोर एक्जामपल जैसे कि यहां पर आप देख सकते इस reference relation में equal का part 0 है तो यह हमारा reference relation कैसा होगा homogeneous reference relation होगा इस दूसरी reference relation में अगर देखे तो equal का जो part है वो 0 नहीं है तो यह non homogeneous होगा होगा ठीक है तो यह होता है homogeneous है non homogeneous reference relation बात करते हैं general solution की reference relation के लिए solution आप जानते हैं कि अगर हम किसी differential equation या difference equation या reference relation का solution निकालना चाहते हैं तो वह हमारे एक ऐसा function बनता है जो की given reference relation को satisfy करेगा ठीक है तो general solution वही बन जाता है a function f r कोई function है जो r का function है is called general solution of the given reference relation if it satisfies the reference relation अगर वो satisfy कर देता है उसको तो वो हमारा general solution कहलाएगा reference relation का एक होता है particular solution particular solution क्या होगा वह भी एक r का ही function होता है लेकिन उसको particular solution कब कहेंगे reference relation का if it satisfy the reference relation reference relation को तो satisfy करे ही together with the initial conditions जो हमें initial conditions दी होती है या boundary conditions दी होती है अगर वो उनको भी satisfy कर जाता है तो वो हमारा बन जाता है particular solution और किसी भी reference relation का अगर आपको general solution find करना है तो आपको दो solution find करने होते है एक solution निकालते है homogeneous solution जिसको कहते है plus दूसरा solution होता है particular solution जैसे आपने differential equation में पढ़ाता है y equal to cf plus pi सेम है वो थर differential equation के लिए complementary function plus particular integral यहाँ पर होता है y की जगब पर work करता है ar और cf का काम करेगा homogeneous solution है न और particular solution particular integral का मतलब यहाँ पर होगा particular solution तो उसी तरीके से आप यहाँ पर दो solution find करके दोनों को जोड़ देंगे तो आपका ar general solution find हो जाएगा जैसे वहाँ पर cf आप निकालते थे differential equation की left side से और pi निकालते थे differential equation की right side से ठीक है और अगर right side हमारी 0 हो तो pi वहाँ पर होता था 0 सेम केस यहाँ पर चलेगा है ना सेम केस यहाँ पर चलेगा अगर recurrence relation में equal का part 0 है तो इसका मतलब जो particular solution है वह भी वहाँ पर क्या होगा जीरो होगा लेकिन जो रक्रेंस relation का left side वाला पार्ट होगा उससे हम निकालते हो मुजीनियस solution ठीक है ना जो कि next वीडियो में मैं आपको कहीं सारे example से बताऊंगा उसका working rule बताऊंगा और homogeneous solution को find करना सिखाऊंगा तो इसमें दो lecture मेरे और आएंगे एक वीडियो में मैं सिखाऊंगा आपको homogeneous solution find करना एक वीडियो में मैं सिखाऊंगा particular solution find करना और उसी से हमारे दोनों को add करने पर हमारा ए आर जो है general solution find हो जाता है तो आज की इस वीडियो में इतना ही basic सारा cover हुआ नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा recurrence relation में homogeneous solution कैसे find करते है thank you for watching